दोस्तों, हमारा noun चैप्टर चल रहा है और हम rules by rules noun chapter को कंप्लीट कर रहे हैं ताकि हमारा समय भी कम लगे और रिवीजन भी जल्दी हो जाए, ताकि आपको Competitive exams में फुल मार्क्स मिले जब भी इस चैप्टर से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आए। तो रूल नंबर सेवन देखेंगे आज। क्या कहता है रूल नंबर सेवन? कुछ नाउन्स का बोलचाल में प्रयोग होता है जो कि गलत है। मतलब कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो कि हम आम बोलचाल में तो यूज़ करते हैं, पर उनका जो हम यूज़ करते हैं वो एज अ ग्रामर गलत होता है ना, ग्रामेटिकली हम गलत बोलते हैं। तो सही क्या है देखते हैं। जैसे कभी भी हम बोल देते हैं कज़न ब्रदर है, ये मेरा कज़न सिस्टर है, तो वो गलत है। सिर्फ कज़न बस बोलना है, ठीक है, कज़न बस बोल बोलते हैं हम, ब्रदर सिस्टर लगाने की ज़रूरत नहीं। गुड नेम, आप लोगों ने कई लोगों को सुना होगा कि आपका गुड नेम क्या है बोलते हुए, पर गुड नेम नहीं बोलना चाहिए क्योंकि वो गलत है, ठीक है, क्योंकि नाम अच्छा बुरा नहीं होता, नाम तो नाम होता है, इसलिए हम सिर्फ नेम बोलते हैं। पिक पॉकेटर गलत है, पिक पॉकेट बोलना है हमेशा, ठीक है। बिग या स्मॉल ब्लंडर, मतलब बहुत बड़ा मिस्टेक हो, हो जाती तो हम बोलते हैं, पर ये गलत है। ब्लंडर का मतलब ही होता है बहुत बड़ी मिस्टेक। स्ट्रॉन्ग ब्रीज नहीं बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग विंड बोलते हैं। बैड ड्रीम नहीं बोलते हैं, नाइटमेयर बोलते हैं। तो जब भी अब आपको बैड ड्रीम आए तो आप उसको नाइटमेयर बोलेंगे, है ना। चीटर नहीं बोलते, चीट बोलते हैं। प्राउडी, प्राउड बोलते हैं, ठीक है। कुछ और वर्ड्स जो कि जिसमें हमेशा हम कंफ्यूजन में रहते हैं तो वो भी देख लीजिए। कुछ नाउन्स में भी हमें हमेशा कंफ्यूजन रहता है, जैसे फ्लोर, फ्लोर मतलब फर्श होता है, फ्लोर मतलब फर्श, और ग्राउंड मतलब ज़मीन। फर्श मतलब कि जो जैसे हम बैठे हैं और हम हमारे ऊपर जो छत है उसको फ्लोर बोलते हैं, फर्श, और ग्राउंड मतलब ज़मीन। स्किल, स्किल मतलब जो सीख कर प्राप्त करते हैं हम, और टैलेंट जो कि इनबॉर्न होता है, जन्म से जिसके अंदर कुछ टैलेंट होता है, गाने का, स्केचिंग का, सिंगिंग का, डांसिंग का, तो अलग-अलग टैलेंट होता है, तो वो इनबॉर्न हुआ तो हम उसे टैलेंट बोलेंगे। और यदि कभी हमने सीख कर कि जैसे ड्राइंग हमने सीख कर करे या गाना सीख रहे हैं तो वो फिर स्किल के अंतर्गत आ जाता है। एनवी मतलब दूसरों की चीज़ों को देखकर हो, यदि हमको दूसरों की चीज़ों को देखकर हम जल रहे हैं, है ना, तो फिर वो एनवी के अंतर्गत जाता है। और जेलेसी मतलब क्या होता है, यदि अपनी चीज़ों को खोने के डर से हो, यानी हमारी चीज़ कुछ खो जाए उसके डर से यदि हम दूसरे से घृणा कर रहे हैं, जल रहे हैं, तो उसको जेलेसी बोलते हैं। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा।